So hello guys, welcome to Ultimate Success Online Tutorial. मैं हूं आपका मेंटर अभिषेक और आज हम लोग करेंगे IDIOMS AND PHRASES का लेक्चर नंबर सेवनटीन। अगर आप लोग ये लेक्चर पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपको बोलना चाहता हूं कि आप लोग हमारे IDIOMS AND PHRASES series का पार्ट वन से लेके पार्ट सिक्सटीन तक का लेक्चर जरूर देख लेना, क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड नाइंटी परसेंट के ऊपर चांसेस है कि इस लेक्चर में से ही आपको इडियम्स कॉमन मिलेगा, तो कोई भी लेक्चर आप मिस मत कीजिए। एंड जो लोग चैनल में नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ताकि आप लोग आगे आने वाले कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करे। एंड आपको मैं और एक चीज बोलना चाहता हूं, अगर आप लोग हमारे IDIOMS AND PHRASES का लेक्चर सीरीज फॉलो करते हैं तो आपको पता है कि आपको कोई भी इडियम्स रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगा। मैं जैसे पढ़ाता हूं, मैं आपको गारंटी देके बोलता हूं हर एक इडियम्स आपके दिमाग में छप जाएगा। तो प्लीज आप लोग मेरे साथ इमेजिन करते रहना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो गाइस आज का हमारा पहला एग्जाम्पल है to build castles in the air. To build castles in the air, इसका मतलब क्या होता है? Make imaginary schemes. तो आप मेरे साथ एक चीज सोचो, to build castles in the air, हवा में क्या कैसल बनाना पॉसिबल है? सोचो तो एक बार, रियल में हवा में कैसल बनाना पॉसिबल है? नहीं है। बट मैं अभी चाहता हूं आप लोग इमेजिन करो कि हवा में एक कैसल है। आप लोग मेरे साथ इमेजिन करो, जो बचपन में हम लोग कार्टून में देखते थे कि हवा में कैसल है, मेरे साथ इमेजिन करो कैसे पॉसिबल है हवा में एक कैसल। जब आप इमेजिन करते हो, रियल में तो पॉसिबल नहीं है ना। अब जब मेरे साथ इमेजिन कर रहे हो हवा में क्लाउड के ऊपर एक सुंदर सा कैसल है, तो कैसे पॉसिबल है हवा में कैसल बनाना? जब आप इमेजिन करते हो, जब आप इमेजिन करते हो तो तो इसका मतलब क्या होता है? To build castles in the air, इसका मतलब होता है मेक इमेजिनरी स्कीम्स। जब आप इमेजिन करते हो तभी आप हवा में कैसल बना सकते हो। I hope ये चीज आपके दिमाग में घुस गया। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो गाइस आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है to turn the tables. To turn the tables, इसका मतलब क्या होता है? टू रिवर्स the situation. जो सिचुएशन था उसको पूरा उल्टा कर देना। टू टर्न the table मतलब टेबल को आप उल्टा कर रहे हो, मतलब टेबल को आप उल्टा करके फेंक रहे हो, इसका मतलब क्या हो रहा है? To reverse the situation. इसको आपको कैसे याद रखना है तो सोचो, इमेजिन करो मेरे साथ। आप किसी के साथ तीन पत्ती खेल रहे हो, तीन पत्ती तो पैसे का खेल है, या कार्ड्स खेल रहे हो पैसा से। आप सोचो, आप सोचो आप अपने दोस्तों के साथ टेबल के ऊपर कार्ड्स खेल रहे हो पैसा से, आपको लग रहा है कि आप हार रहे हो, आपको लग रहा है कि आप हार रहे हो, सबका कार्ड टेबल में है, सोचो सबका कार्ड टेबल में है, सोचो, और आपको लग रहा है आप हार रहे हो, आप पूरा टेबल को उठा के पलट दिए, मतलब आपको लग रहा था आप हार रहे हो, आपका पैसा चले जाता, तो पूरा टेबल को जब आप पलट दोगे तो सबका कार्ड मिक्स हो गया, मतलब जो सिचुएशन था वो पूरा उल्टा हो गया। आप हारने वाले थे, अब तो आप हारे हारोगे नहीं ना, क्योंकि अपने टेबल को पूरा पलट दिया, जो डिसीजन आने वाला था, जो सिचुएशन होने वाला था वो पूरा पलट गया। और एक चीज से मैं आपको याद दिलाता हूँ, बचपन में हम लोग सब बोर्ड में लूडो खेलते थे, लूडो बोर्ड में, ठीक है। तो जब बहुत लोग, हमारे दोस्त लोग जब हार रहे होते थे, बहुत लोग क्या करते थे, लूडो का बोर्ड पलट देता था, लूडो का बोर्ड पलट देता था ताकि वो लोग हारे नहीं, मतलब वो हारने वाले थे। जब वो लूडो का बोर्ड पलट देता था तो क्या होता था, जो सिचुएशन था वो उल्टा हो जाता था, रिवर्स हो जाता था। तो ये चीज आपके दिमाग में घुस गया। टू टर्न the tables मतलब क्या होता है, टू रिवर्स the situation. आप खेल रहे हो, पूरा टेबल उलट दिया, टेबल पलट दिया, मतलब आप जीतने वाले हो या हारने वाले हो। अगर पूरा टेबल पलट देगा तो क्या होगा, आपका जो सिचुएशन था जीतने वाला या हारने वाला वो पूरा पलट गया, पूरा रिवर्स हो गया। समझ में आ गया, दिमाग में घुस गया। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जांपल है a snake in the grass. A snake in the grass, इसका मतलब क्या होता है, हिडन एनिमी, कोई एनिमी, कोई दुश्मन छुपा हुआ है। तो इसको आपको कैसे याद रखना है, a snake in the grass मतलब झोपड़ी में या ग्रास के अंदर कोई सांप छुपा हुआ है। अब सांप कैसे एनिमी है, क्योंकि बोला जाता है ना, जिस सांप को आप खिलाते हो वही बाद में आपको डसता है। बोला जाता है ना, जो सांप को पालता है वो सांप के हाथ में ही मरता है। बोला जाता है ना कि सांप को जो खिलाता भी है, सांप का जो मालिक भी होता है उसको ही सांप डस देता है। मतलब सांप को थोड़ा डेंजरस माना जाता है, एनिमी माना जाता है, सांप किसी का उतना दोस्त नहीं होता, ये बोला जाता है। तो अब सोचो, अगर कोई सांप ग्रास के अंदर छुपा रहेगा, आपको पता नहीं है, आप चल रहे हो, तो इसका मतलब क्या होता है, कोई दुश्मन छुपा हुआ है, वो कभी भी आपको डस सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई टेररिस्ट, टेररिस्ट जो होता है, जो आतंकवादी होता है, वो क्या करता है, छुप के बाहर करता है। जैसे राइट साइड में देखो पिक्चर कि वो लोग जंगल में छुपा रहता है, मतलब है हिडन एनिमी। अब एक टेररिस्ट को भी अगर वो जंगल में छुपा हुआ है तो आप बोल सकते हो, या कहीं भी छुपा हुआ है बोल सकते हो स्नेक इन the grass, कोई हिडन एनिमी है जो छुप के बैठा हुआ है, कोई दुश्मन छुप के बैठा हुआ है, तो आप कनेक्ट कर पा रहे हो स्नेक इन the grass. अगर कोई सांप ग्रास में छुपा हुआ रहता है तो वो आपके लिए डेंजरस है, कोई एनिमी छुपा हुआ है।
समझ में आ गया, दिमाग में घुस गया? तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है hit the nail on the head. Hit the nail on the head, इसका मतलब क्या होता है? Do और say the exact thing. Exact thing करना या एग्जैक्ट थिंग बोलना। तो अब सोचो मेरे साथ, hit the nail on the head. अब ऑन the head को छोड़ के सोचो, हिट the nail. आप नेल को कौन से जगह पे हिट करते हो? एग्जैक्ट जगह पे। मान लो आपके पास एक फोटो फ्रेम है, आपको फोटो फ्रेम दीवार में लगाना है। पहले आप क्या करोगे, फोटो फ्रेम को कहां लगाना है सोचोगे, मेरे साथ इमेजिन करते रहो। फोटो फ्रेम को दीवार में कहां लगाना है सोचोगे, फिर जाके उस एग्जैक्ट जगह पे आप नेल को हिट करोगे। ऐसा तो नहीं करोगे ना कि घर पे सारे जगह पे अपने नेल लगा दिए, ऐसा तो नहीं करोगे ना। क्या करोगे, जिस जगह पे आपको पसंद है उस जगह पे आप हिट करोगे, एग्जैक्ट जगह पे नेल को हिट करोगे, उसके बाद फोटो फ्रेम को लगाओगे। तो समझ में आ गया, एग्जैक्ट थिंग को करना या एग्जैक्ट थिंग को बोलना। जैसे आप नेल को एग्जैक्ट जगह पे लगाते हो, ऐसे ही hit the nail on the head का मतलब क्या होता है? एग्जैक्ट काम करना या एग्जैक्ट कुछ बोलना, एग्जैक्ट काम करना या एग्जैक्ट कुछ चीज बोलना। समझ में आ गया? Hit the nail on the head या हिट the nail का मतलब क्या हो गया? अगर आपको एग्जाम में आता है hit the nail on the head या हिट the nail, आपको ये चीज याद आ जाना चाहिए कि हम लोग नेल को एग्जैक्ट जगह पे हिट करते हैं जहां पे हमें कोई सामान लगाना होता है। समझ में आ गया? तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है at the eleventh hour. At the eleventh hour इसका मतलब क्या होता है? At the last moment. At the last moment. ये तो आपको याद रखना बहुत ही आसान हो गया, क्योंकि हमें पता है दिन पूरा दिन कब खत्म होता है, जब रात के बारह बज जाते हैं तब पूरा दिन कंप्लीट हो जाता है, नेक्स्ट डे शुरू हो जाता है। तो बारह से पहले क्या आता है? इलेवन। तो इलेवेंथ our का मतलब क्या होना चाहिए? Last moment. अगर इलेवेंथ our पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो उसका मतलब नेक्स्ट डे हो जाएगा। समझ में आ रहा है? इलेवेंथ our अगर कंप्लीट हो जाएगा इसका मतलब नेक्स्ट डे आ जाएगा। तो इलेवेंथ our का मतलब क्या होना चाहिए? एट the last moment, क्योंकि ये चला जाएगा तो नेक्स्ट डे शुरू हो जाएगा। समझ में आ गया? तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है put your best foot forward. Put your best foot forward इसका मतलब क्या होता है? Give your best to try as hard as you can. तो क्या बोल रहा है? अपना बेस्ट पैर को आगे करो, मतलब अपना बेस्ट दो। तो इसको आप सोचो, मान लो आपका दो पैर में से आपका राइट लेग ज्यादा पावरफुल है, आपका बेस्ट फुट राइट लेग है। सोचो आपका दोनों पैर में से आपका बेस्ट फुट क्या है? राइट लेग है। फुटबॉल में पेनल्टी किक हो रहा है, कौन सा पैर से किक मारोगे? कौन सा पैर से किक मारोगे मैं आपसे पूछ रहा हूं। ऑफ कोर्स अपने राइट लेग से मारोगे, क्योंकि वो पैर आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, उससे आप अपना बेस्ट दे सकते हो।
उससे आप अपना बेस्ट दे सकते हो। समझ में आ रहा है ना? तो put the right leg forward, sorry put your best foot forward. इसका मतलब क्या है? अपना बेस्ट देना, अपना बेस्ट देना, अपना एकदम as hard as you can पूरा ट्राई करना। समझ में आ रहा है ना? अगर आपका राइट लेग ज्यादा स्ट्रांग है तो फुटबॉल के टाइम में आप ज्यादा किक किससे मारोगे? राइट लेग से। क्लियर? समझ में आ गया? तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जांपल है curiosity kill the cat. Curiosity kill the cat, इसका मतलब होता है being inquisitive about other people's affairs may get you into trouble. किसी के अफेयर में या किसी के मैटर में ज्यादा क्यूरियस होना, इंटरेस्ट दिखाना आपको ट्रबल में फेंक सकता है। जैसे इस पिक्चर को अच्छी तरह से देखो, ये बिल्ली क्यूरियस हो रहा है उस इलेक्ट्रिक प्लग में अगर मैं हाथ घुसाता हूं तो क्या होगा? ये बिल्ली क्यूरियस हो रहा है इस इलेक्ट्रिक प्लग में अगर मैं हाथ घुसाऊंगा तो क्या हो गया, क्या होगा? अचानक बिल्ली अगर हाथ घुसा देता है क्यूरियस होके तो क्या होगा? बिल्ली बहुत गंदा इलेक्ट्रिक झटका खाएगा, बिल्ली बेचारा मर भी सकता है। ज्यादा क्यूरियस के कारण ये बिल्ली ट्रबल में भी पड़ सकता है। तो इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है कि किसी के मैटर में या किसी के बारे में ज्यादा क्यूरियस होना आपको ट्रबल में फेंक सकता है। इसका मतलब ये क्यूरियोसिटी किल the cat. ये बिल्ली क्यूरियोसिटी के कारण अगर इस प्लग में उंगली घुसाएगा तो क्या होगा? बेचारा मर भी सकता है। समझ में आ गया? जैसे हमें बचपन से बोला गया है कि ज्यादा क्यूरियस होना अच्छी बात नहीं है किसी के बारे में। कोई दोस्त के बीच में झगड़ा हो, हो रहा है, मतलब जिसको आप नहीं जानते हो, आप ज्यादा क्यूरियस हो रहे हो तो बाहर वाले लोग बोलते हैं ज्यादा क्यूरियस होना अच्छी बात नहीं है, आप फंस भी सकते हो, आप फंस भी सकते हो, ये बोला जाता है। ये सब चीज क्यूरियोसिटी किल the cat से रिलेटेड है। समझ में आ गया? किसी के मैटर में ज्यादा उंगली करोगे या ज्यादा क्यूरियस दिखाओगे तो आप भी ट्रबल में पड़ सकते हो। समझ में आ गया? तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है pull a rabbit out of the hat. Pull a rabbit out of the hat, इसका मतलब क्या होता है? To do something surprising, to do something surprising. इसको कैसे याद रखना है? Pull a rabbit out of the hat. ये कौन करता है? अपने टोपी में से रैबिट कौन निकलता है? बोलो, मैजिशियन निकलता है। क्यों निकलता है? आपको मैजिक दिखाने के लिए निकलता है। अगर कोई मैजिशियन आपको मैजिक दिखाता है तो आप क्या हो जाते हो? सरप्राइज हो जाते हो। वाओ, ये चीज कैसे हुआ, ये चीज कैसे हुआ। सोचो एक बार, कोई मैजिशियन अपनी टोपी में से एक खरगोश को निकल रहा है तो आप क्या बन जाओगे? सरप्राइज बन जाओगे, यार ये कैसे किया, इतना छोटा टोपी में से एक रैबिट निकल गया, वाओ।
समझ में आ रहा है ना? तो to pull a rabbit out of the hat का मतलब क्या होता है? टू do something surprising. आप देख के अचानक सरप्राइज हो जाओगे कि ये चीज कैसे हुआ, तो आपके दिमाग में घुस गया। तो अगर मैं आपको पूछता हूं तो क्या बोलोगे? Pull a rabbit out of the hat का मतलब क्या होता है? बोलो, टू do something surprising. समझ में आ गया? तो चलो नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइस, आज का हमारा सेकेंड लास्ट एग्जाम्पल है to tie the knot. To tie the knot, इसका मतलब क्या होता है? To get married. To get married, ये तो बहुत ही आसान है। नॉट कब टाई किया जाता है सोच के बोलो तो, जब शादी होता है। इस पिक्चर को अच्छी तरह से देखो, हमारे हिंदू में जो शादी होता है आप हमेशा देखोगे कि जो पति और पत्नी का जो जोड़ा होता है उसको बांधा जाता है, उसको नॉट बांधा जाता है ताकि वो लोग सात जन्म तक साथ निभाए, ताकि वो लोग सात जन्म तक साथ निभाए। अच्छी तरह से देखो पिक्चर को, मैंने नॉट को मेंशन भी कर दिया। तो टू टाई the not, ये टाई the not कब होता है? ये टाई the not कब होता है? जब दोनों शादी कर रहा होता है। जब दोनों शादी कर रहा होता है तो आपके दिमाग में छप जाना चाहिए टू टाई the not का मतलब क्या होता है? To get married. तो चलो लास्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। सो गाइस, आज का हमारा लास्ट एग्जाम्पल है पेनेलोपीज वेब। पेनेलोपीज वेब, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है an endless job. An endless job, इसको आपको कैसे याद रखना है तो अच्छी तरह से IDIOMS को पढ़ो। पेनेलोपीज वेब, इसको सुन के क्या लग रहा है? पेनेलोपीज नाम का कोई व्यक्ति होगा, उसका कोई वेब होगा। तो पेनेलोपिस कौन है? ये ग्रीक माइथोलॉजी से आया है। पेनेलोपिस एक बहुत ही सुंदर औरत थी, बहुत ही सुंदर औरत थी। तो उसका जो पति था वो युद्ध करने बाहर गया था, जो कभी लौट के वापस नहीं आया था। तो पेनेलोपिस इतना सुंदर था कि बहुत सारे लोगों ने उसको मैरिजल का मैरिज का प्रपोजल दिया था कि आप मेरे से शादी कर लो, मेरे से शादी कर लो, मेरे से शादी कर लो। बट पेनेलोपिस बहुत ही लॉयल था अपने पति के लिए, तो उसने सबको मना करने के लिए एक बहाना बना लिया। उसने क्लोथ को बोला कि मैं उसको मतलब बुनना शुरू करूंगा, बुनना शुरू करूंगा। जो बोलता है ना क्लोथ बनाना शुरू करते, पहले के जमाने में तो हाथ से लोग कपड़ा बुनते थे ना, थोड़ी ना मशीन था। देखिए उसके हाथ में कपड़ा भी है, इसको ऐसे बुनना शुरू किया, जब भी वो खत्म होने आता था फिर से एक नया रास्ता शुरू हो जाता था। तो लोग वेट करते करते थक गया, बट उसका कपड़ा बनना खत्म नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है? An endless job. पेनेलोपिस ने जो वेब बनाना शुरू किया वो कभी खत्म ही नहीं हुआ। लोग उसके लिए शादी करने के लिए वेट करते करते थक गया, बट इसका जो वेब है, जो वेब बनाना शुरू किया ना कपड़ा, वो बनना कभी खत्म ही नहीं हुआ। समझ में आया ना? तो पेनेलोपिस वेब का मतलब क्या है? An endless job. I hope ये चीज आपके दिमाग में घुस गया होगा। एंड यही आज का लास्ट एग्जाम्पल था।
So guys, I hope आपको ये लेक्चर बहुत ही अच्छा लगा होगा एंड ये लेक्चर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हो कि मैं पूरा IDIOMS AND PHRASES का इंपॉर्टेंट लेक्चर सीरीज खत्म करूं तो प्लीज लाइक करो, कमेंट करो एंड जितना हो सके शेयर करो। जितना अच्छा व्यू आएगा उतना मेरे को मोटिवेट मिलेगा कि आपके लिए मैं पूरा सजेशन कंप्लीट कर दूं। तो प्लीज जितना हो सके लाइक करो, शेयर करो एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलो friends, bye, have a nice day.